हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः मैं आप सभी का मेरे अपने चैनल पर स्वागत करता हूँ। आज मैं एक और नई जानकारी के साथ आप सभी के बीच में उपस्थित हुआ हूँ। मैं आज आपको food corporation of India में जो vacancy आई है उसके बारे में बताऊंगा। मैं इसके बारे में सारी जानकारी आपको बताऊंगा कि इसमें फ़ीस कितने लगने वाली है, क्वालिफ़िकेशन क्या होने वाली, कौन-कौन सी पोस्ट है और कितनी पोस्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये vacancy आई है food corporation of India, जिसे हम fci कहते हैं, food corporation of India. तो यार इसको सबसे पहले आपको अप्लाई अगर करना है तो आपको इसके बारे में थोड़ा सिलेबस जान ले, इसके बाद ही अप्लाई करें, क्योंकि इसमें इंग्लिश वगैरह भी होने वाली है। तो आप सबसे पहले इसके सिलेबस को देख लें। तो आपको स-, आप सभी को बता दूं मैं कि इसमें जो अप्लाई करने के लिए जो जनरल कैटेगरी वालों को फ़ीस लग रही है वो पाँच सौ रुपये लग रही है, आप देख सकते हो पाँच सौ लग रही है। साथ में आपको पोर्टल चार्ज भी इसमें लगेगा, तो करीबन यही आपको, अ, साढ़े पाँच सौ के आसपास लगेगा। साथ ही S T, S C, O B C और पी एच कैंडिडेट के लिए इसमें कोई फ़ीस नहीं है, केवल पोर्टल चार्ज लगेगा। साथ ही इसकी जो स्टार्टिंग डेट है वो फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट है वो छः सितंबर से स्टार्ट हो चुकी है और इसकी लास्ट डेट जो है वो पाँच अक्टूबर तक है। इसलिए आप जल्दी से इसको स-, अप्लाई कर दीजिए। और मैं आपको बता दूं कि इसमें एज लिमिट जो है वो पच-, मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो स्टेनो ग्रेड टू के लिए पच्चीस ईयर, अ, पच्चीस साल है और साथ में इसमें प-, कैटेगरी वाइज आपको, अ, एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। साथ ही साथ अगर हम ए-, मतलब assistant grade 3 की पोस्ट पे डालते हैं तो यहाँ पे आपको सत्ताईस साल मिलेगा और साथ, साथ में इसमें फिर वही कैटेगरी के हिसाब से कुछ आरक्षण जो द-, किसी ओबीसी को तीन साल मिलता है, जनरल वालों को शायद ना मिल रहा हो, और एस टी एस सी वालों को पाँच साल का जो एज रिलैक्सेशन मिलता है वो सब यहाँ पे अप्लाई होगा। और साथ ही इसमें जो, अ, क्वालिफ़िकेशन की बात करें हम तो इसमें डिप्लोमा और डिग्री किसी भी मतलब किसी भी सब्जेक्ट से अगर आपके पास डिग्री हो तो वो लग, लगेगी। साथ ही कुछ अगर आपके पास अदर क्वालिफिकेशन जैसे डिप्लोमा वगैरह हो, अ, कंप्यूटर से रिलेटेड तो वो लगा सकते हैं। तो ओवरऑल कहें तो ये बहुत अच्छी भर्ती है। बस वही है कि इसमें, अ, ओबीसी और जनरल वालों के लिए फॉर्म अप्लाई की फ़ीस जो है वो पाँच सौ रुपये है। बाकी बहुत अच्छी इसकी जो जॉब प्रोफाइल है वो बहुत ही अच्छी है, इसलिए आप जल्दी से करके इसको सब अप्लाई कर सकते हो। अपने किसी भी नज़दीकी mponline पे जाकर इसको अप्लाई करें। और आप सभी को अगर हमारे वीडियो से जो भी अच्छी जानकारी मिल रही हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।